नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने मनपसंद YouTube channel Indian agriculture में। किसान भाइयों, यदि आलू की फसल में पहली स्प्रे समय से की जाए और बढ़िया दवाइयों का इस्तेमाल कर लिया जाए तो आलू की फसल से बढ़िया और रिकॉर्ड उत्पादन लिया जा सकता है। क्योंकि किसान भाइयों, जिस समय हम अपनी आलू की फसल में पहली स्प्रे लगाएं तो उस समय हमें ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे आलू के पौधे स्वस्थ रहें, मोटे रहें और उनके अंदर कोई बीमारी ना लगे और पौधों के अंदर ट्यूमर ज़्यादा बने, यानी जो आलू उसके अंदर बनते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बन सके और जितने भी ट्यूमर बने या जितने भी उसके अंदर आलू बने जड़ों में वो स्वस्थ रहें, तो हम आलू की फसल से वाकई में ही बढ़िया और शानदार उत्पादन ले सकते हैं। परंतु निन्यानवे परसेंट किसान ये नहीं जानते कि आलू की फसल में पहली स्प्रे किस समय करनी चाहिए, कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए और स्प्रे करने का सही तरीका क्या है। और जिन किसान भाइयों को इस चीज़ की नॉलेज होती है या पता होता है तो वे अपनी आलू की फसल से बहुत ही बढ़िया और रिकॉर्ड उत्पादन लेते हैं किसान भाइयों। तो आलू की फसल में कौन सी स्प्रे करनी है, कब करनी है और किन किन दवाइयों की करनी है और दवाइयाँ कितनी मात्रा में लेनी है, ये सभी जानकारियाँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूँ। तो आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए, ये वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली जो घंटी है उसे भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले खेती संबंधित सभी प्रकार के वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो इसके लिए किसान भैया आपको जो मार्केट से दवाइयाँ लेकर आनी है, जो खाद और फर्टिलाइजर लेकर आने हैं, तो आपको किसान भैया एक तो लेकर आना फंगिसाइड। फंगिसाइड में किसान भैया आप एम पैंतालीस ले सकते हैं, जो मैनकोजेब आता है, इसे आप ले सकते हैं। इसकी यदि मात्रा की बात करें या डोज की बात करें तो आपको लगभग 500 ग्राम प्रति एकड़ लेनी है किसान भाइयों। और दूसरा किसान भाई इसके साथ आपको ऐड करना है कीटनाशक। कीटनाशक में आपको लेकर आनी है इमिडाक्लोप्राइड, जो 17.8% वाली आती है किसान भाइयों। इसकी मात्रा आपको लगभग 100 एम एल प्रति एकड़ लेनी है किसान भाइयों। तीसरा किसान भाई इसके साथ में आपको ऐड करना है एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस। इसकी मात्रा या डोज आपको लगभग एक किलोग्राम प्रति एकड़ लेनी है किसान भाइयों। ये तीनों ही दवाइयाँ आपको मार्केट से लेकर आनी है और इनका आपको घोल तैयार करना है। बस घोल तैयार करते समय आपको एक सावधानी रखनी है, जो आपकी कीटनाशक और फंगिसाइड है, इनका घोल आपको एक बाल्टी में बना लेना है। जो आपने एन पी के उन्नीस उन्नीस लिया है, इसका घोल आपको दूसरी बाल्टी में बनाना है। मान लीजिए आपको अपने आलू की फसल में लगभग सात से आठ पंप पानी लगाना है, तो आपको दो बाल्टियाँ लेनी है। एक बाल्टी में आपको आठ लीटर में जो फंगिसाइड है आपका और कीटनाशक है, इन दोनों का घोल तैयार करना है। और दूसरी बाल्टी आपको लेनी है, इसमें भी आपको आठ लीटर पानी लेना है और जो आपका एन पी के उन्नीस उन्नीस है, इसका आपको घोल तैयार कर लेना है। और जो आपने पंप लिया है जिससे आपको स्प्रे करनी है, उस पंप को आप पानी से आधा भर लें और टंकी को पानी से आधी भरने के बाद जो आपने फंगिसाइड और कीटनाशक दोनों का घोल एक बाल्टी में बनाया था, उसमें से एक लीटर आपको टंकी में कर लेना है और जो दूसरी बाल्टी आपकी NPK उन्नीस उन्नीस जिसमें आपने घोला था उसमें से एक लीटर आपको लेना है और टंकी में डाल देना है और टंकी को पूरी तरीके से भर देना है किसान भाइयों, और अपने आलू की फसल पर स्प्रे कर देना है। स्प्रे करते समय आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, जब भी आप अपनी फसल पर स्प्रे करें तो दोपहर की बात करें, क्योंकि इस दवाई के अंदर हमने NPK उन्नीस उन्नीस का प्रयोग किया है और कोई भी फर्टिलाइजर यदि हम सुबह के समय लगाते हैं या उसमें लगाते हैं तो ये नुकसान दे सकता है। तो इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप आलू की फसल पर पहली स्प्रे करें और उसमें आप NPK उन्नीस उन्नीस का इस्तेमाल करें तो उसका स्प्रे आप हमेशा दोपहर के बाद करें, सुबह के समय ना करें किसान भाइयों। यदि आपको सुबह के समय स्प्रे करनी है अपनी फसल पर तो आपको केवल कीटनाशक और फंगिसाइड की करनी है, आपको NPK उन्नीस उन्नीस या NPK जीरो बावन चौंतीस नहीं मिलाना किसान भाइयों, तो आप सुबह के समय कर सकते हैं। और स्प्रे करने के लिए आपको लगभग 150 लीटर पानी का इस्तेमाल करना है और स्प्रे हमेशा साफ मौसम में करना है और साफ पानी का इस्तेमाल करना है। तो इस प्रकार से किसान भाई आप उन सभी दवाइयों को लेकर अपने आलू की फसल में पहले स्प्रे लगा सकते हैं। इस स्प्रे को लगाने के बाद किसान भैया आप देखेंगे चार से पाँच दिन के बाद में आपकी जो आलू की फसल है उसका रंग एकदम काला हो जाएगा, पौधे मोटे और पत्तियां चौड़ी हो जाएंगी और जो आपके आलू के पौधों की जड़ें हैं उनका विकास होगा, उसमें ट्यूमर ज़्यादा बनेंगे और ट्यूमर का जो साइज है वो तेज़ी से बढ़ेगा किसान भाई, और आपकी जो फसल है एकदम स्वस्थ हो जाएगी। और जब हमारी आलू की फसल एकदम स्वस्थ होगी तो उसका जो उत्पादन है वो बहुत ही बढ़िया और शानदार रहेगा किसान भाइयों। तो किसान भाइयों आप आलू की फसल में पहली स्प्रे के रूप में इन दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने आलू की फसल की पैदावार को बढ़ा सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाई आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.